सीएम योगी सत्ता में आने के बाद से ही अपने फैसलों को लेकर चर्चा में रहते हैं। गलती करने पर अपराधियों को सजा देते हैं तो लापरवाही बरतने पर अधिकारियों को फटकार भी लगाते हैं। बता दें कि यूपी में लगातार encounter की खबरें सामने आती रहती हैं। जब से सीएम योगी ने सत्ता संभाली है तब से ही लगातार एक्शन देखने को मिल रहा है। अपराधियों पर शिकंजा कसता जा रहा है। योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन ले रही है। कभी बहन बेटियों के साथ हैवानियत करने वालों का encounter हो रहा है तो कभी दबंग बदमाशों पे बुलडोजर चलाया जा रहा है। अपराध और अपराधियों पर नकेल कसी जा रही है और बेगुनाहों को बराबर का इंसाफ दिया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज स्पेशल स्टोरी में बात होगी पुलिस व बदमाशों के बीच हुए खतरनाक मुठभेड़ की और पुलिस encounter की। साथ ही ऐसे ही कुछ और मामलों के बारे में आपको बताएंगे, तो चलिए शुरुआत करते हैं। बाइक से बांधकर ले गए थाने, पुलिस ने किया encounter, सीएम योगी ने लिया तगड़ा एक्शन। दरअसल उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर में सनसनीखेज वारदात सामने आई है। देर रात एक व्यक्ति को चाकू मारकर घायल कर दिया गया। इसके बाद आरोपियों ने घायल युवक को पूरे गांव में घुमाया। आरोपियों ने एक किलोमीटर तक मोटरसाइकिल से घायल युवक को घसीटते हुए पुलिस चौकी पर ले गए, जहां आरोपियों ने पुलिस के सामने सरेंडर भी कर दिया। इस पूरे घटना का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आया है। सीसीटीवी फुटेज में साफ दिख रहा है कि बाइक पर दो लोग सवार हैं। चाकू से घायल करने के बाद युवक के एक पैर को मोटरसाइकिल से बांध दिया गया। इसके बाद बाइक सवार आरोपी घायल युवक को घसीटते हुए ले गए। बता दें कि इलाज के दौरान घायल युवक की मौत हो गई। ये पूरा मामला नोएडा सेक्टर उनचास के बरौला गांव का है, जहां की तंग गलियों में युवक का चाकू से हमला कर घायल कर दिया गया। आरोपियों ने घायल युवक को मोटरसाइकिल से बांधकर पूरे गांव में घसीटते हुए बरौला चौकी ले गए और खुद को पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। बताया जा रहा है कि पुरानी रंजिश के चलते इस वारदात को अंजाम दिया गया। देर रात को हुई इस वारदात के बाद गांव में दहशत पैदा हो गई। गांव की गलियां सुनसान हो गई। घायल युवक को अस्पताल ले जाया गया, जहां उसकी मौत हो गई। आखिर क्या है पूरा मामला? पुलिस सूत्रों के अनुसार बरौला में रहने वाला अनुज प्राइवेट अस्पताल में काम करता है। अनुज और नितिन की गांव के रहने वाले मेहंदी हसन से किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई थी, जिसके बाद अनुज और नितिन ने मेहंदी हसन पर चाकू से हमला किया। बाइक में बांधकर घसीटता हुआ गांव में घुमाया। इसके बाद दोनों मेहंदी हसन को घसीटते हुए बरौला पुलिस चौकी पहुंच गए। इस घटना के बाद पुलिस चौकी के आसपास अफरा तफरी मच गई। घायल मेहंदी हसन को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां उसकी आखिरकार मौत हो गई।
आरोपियों संग पुलिस की हुई मुठभेड़। पुलिस ने बताया कि 2018 में अपने पिता के ऊपर हुए कातिलाना हमले के बाद बदला लेने के लिए अनुज ने मेहंदी हसन को बाइक के पीछे रस्सी से बांधकर पूरे गांव में घुमाया। इस जघन्य अपराध के बाद पुलिस ने आरोपियों को तुरंत हिरासत में ले लिया। हत्या में इस्तेमाल की गई चाकू की बरामदगी के दौरान आरोपियों ने पुलिस पर ही हमला कर दिया। इस पर पुलिस को जवाबी कार्रवाई में आरोपियों पर गोली चलानी ही पड़ी। पुलिस ने गोली मारकर आरोपियों को किया घायल। इस मामले की अधिक जानकारी देते हुए पुलिस ने कहा कि दोनों आरोपी अनुज और नितिन के बीच कत्ल की बरामदगी के दौरान मुठभेड़ हुई है। दरअसल सुबह लगभग पांच बजे थाना सेक्टर उनचास की बरौला पुलिस के पास बदमाशों के साथ मुठभेड़ हुई है। इसमें दो बदमाश अनुज एवं नितिन घायल हुए। पुलिस ने कहा कि अनुज एवं नितिन ने मेहंदी हसन नाम के व्यक्ति को चाकू मारकर घायल किया था, जहां इलाज के दौरान उसकी मृत्यु हो गई। दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और वारदात में शामिल चाकू की बरामदगी के लिए पुलिस की एक टीम लगी हुई थी। तभी चाकू की बरामदगी की तलाश के दौरान अपराधियों ने पुलिस पर ही हमला कर दिया। पुलिस ने भी जवाबी कार्रवाई में फायरिंग की है। इसमें आरोपी अनुज और नितिन घायल हुए हैं। दोनों आरोपियों को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आए दिन पुलिस मुठभेड़ की खबरें सामने आती रहती हैं, जहां योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन लेती रहती है। चलिए ऐसा ही एक और मामले के बारे में आपको बताते हैं। उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त प्रदेश बनाने के उद्देश्य से चलाए जा रहे ऑपरेशन क्लीन के तहत कुछ समय पहले कटघर थाना इलाके में पुलिस और बदमाशों के बीच हुए मुठभेड़ में दस हजार के इनामी बदमाश के पैर में गोली लग गई थी। घायल बदमाश को पुलिस ने जिला अस्पताल में भर्ती कराया था। दरअसल 30 अक्टूबर की रात कटघर थाना इलाके की पौश कॉलोनी एकता विहार में सऊद नाम के युवक की अज्ञात बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसमें मृतक के परिजनों ने सोहराब और सलमान के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज कराया था। पुलिस ने फरार चल रहे बदमाश की घेराबंदी के लिए दस हजार का इनाम घोषित किया था। जवाबी फायरिंग में घायल हुआ आरोपी। बताते चले कि 2 नवंबर की सुबह सवेरे कटघर थाना इलाके के रामपुर दोराहे से गोट जाने वाले रास्ते पर पुलिस चेकिंग कर रही थी। इस दौरान दो संदिग्ध बाइक सवार बदमाशों को रोकने की कोशिश की, तब बदमाशों ने पुलिस पर फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी फायरिंग में सोहराब नाम के बदमाश के पैर में गोली लग गई, जबकि दूसरे बदमाश सलमान को पुलिस ने भागकर पकड़ लिया। एसपी सिटी अखिलेश भदौरिया के मुताबिक पुलिस गिरफ्त में आया बदमाश सोहराब दस हजार का इनामी है और इस बदमाश ने अपने साथी सलमान के साथ मिलकर पुरानी रंजिश के चलते सऊद को गोली मारकर मौत के घाट उतारा था। पुलिस ने आरोपी सोहराब और सलमान की निशानदेही पर पिस्टल और बाइक बरामद की है। फिलहाल पुलिस ने 24 घंटे के अंदर ही घटना का खुलासा कर दिया है।
पुलिस की गिरफ्त में अपराधी। दरअसल बता दें कि उत्तर प्रदेश को अपराध मुक्त बनाने के लिए सरकार लगातार कोशिश कर रही है। ऐसे में प्रशासन हाई अलर्ट पर है। उत्तर प्रदेश में पुरानी रंजिश के चलते सऊद नाम के युवक की बदमाशों ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसके बाद मृतक के घर वालों ने दो लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया था। दोनों अपराधी पुलिस से फरार चल रहे थे। ऐसे में पुलिस ने इन दोनों अपराधियों की घेराबंदी के लिए दस हजार का इनाम घोषित किया था। फिलहाल दोनों अपराधी सोहराब और सलमान पुलिस की गिरफ्त में हैं। वहीं कुछ समय पहले कोतवाली गुरसाईगंज क्षेत्र में बाइक सवार लुटेरों की पुलिस से मुठभेड़ हुई। पुलिस ने शातिर लुटेरे को मार गिराया, जबकि गोली लगने से घायल हुए दूसरे शातिर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। लुटेरों की ओर से की गई फायरिंग में दो सिपाही भी घायल हुए हैं। बता दें कि मुठभेड़ में मारे गए बदमाश ने साथी के साथ मिलकर सराफा कारोबारी को गोली मारकर 20 लाख की लूट को अंजाम दिया था। उपचार के दौरान कारोबारी की मौत हो गई थी। इसके बाद से पुलिस दोनों लुटेरों की तलाश में छानबीन कर रही थी। बाइक से लौट रहे थे घर, रास्ते में हो गई लूट। 5 जनवरी की शाम गुरसाईगंज कोतवाली क्षेत्र के समधन कस्बा के सराफा कारोबारी अयाज खान अपने पिता नयाब खान और छोटे भाई कासिद के साथ मलिकपुर स्थित दुकान बंद कर शाम को बाइक से लौट रहे थे। इस दौरान अपाचे बाइक सवार दो लुटेरों ने अयाज के कंधे में गोली मारकर 20 लाख के जेवर और नकदी से भरा झोला लूट लिया था। हालांकि उपचार के दौरान अयाज की मौत हो गई थी। डीआईजी कानपुर जोन जोगेंद्र कुमार और एसपी अमित कुमार आनंद के नेतृत्व में औरैया, इटावा, फर्रुखाबाद समेत जनपद पुलिस की 20 टीमों के करीब 200 पुलिसकर्मी लुटेरों की तलाश में छानबीन कर रहे थे। हालांकि सुबह करीब साढ़े सात बजे 150 घंटे बाद पुलिस के हाथ बड़ी सफलता लगी। लूट को अंजाम देने वाला समधन निवासी इजहार और तालिब अपाचे बाइक से मलिकपुर की ओर आ रहे थे। राम आश्रम के पास चेकिंग कर रहे गुरसाईगंज कोतवाली प्रभारी जयप्रकाश शर्मा ने पुलिस टीम के साथ जब दोनों को रोकने का प्रयास किया तो ये फायरिंग करते हुए जहांगीरपुर की ओर भाग निकले। पीछा करने पर लुटेरों ने फायरिंग शुरू कर दी। तीन गोली लगी और मौके पर तोड़ा दम। पैर में गोली लगने से सिपाही अमन सिंह और विजय घायल हो गए। पुलिस की ओर हुई जवाबी गोलीबारी में शातिर बदमाश इजहार के सीने में तीन गोली लग गई। इससे मौके पर उसने दम तोड़ दिया। वहीं पैर में गोली लगने से घायल हुए तालिब को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। आए दिन ऐसे मामले सामने आते रहते हैं जहां योगी पुलिस चुन चुन के अपराधियों को उनके किए की सजा देती है। कोई भी अपराधी पुलिस और सीएम योगी की पैनी नजर से बच नहीं सकता। हर एक गुनहगार को योगी के हंटर की मार पड़नी है। खैर, स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, Uttar Pradesh.